Toji Fushiguro Jujutsu Kaisen season two के अंदर एक काफी बड़ा नाम है और काफी बड़ा कैरेक्टर भी है। जितने लोग jujutsu kaisen का सीजन टू देख रहे हैं उन लोगों को काफी ज्यादा toji fushiguro पसंद भी आ रहा है। हालांकि अब इसकी डेथ हो चुकी है, लेकिन खैर जाने दो। लेकिन तुम लोगों की खुशी के लिए मैं एक बात बता देना चाहता हूँ कि ये toji fushiguro हम लोगों को jujutsu kaisen season two के ही आगे देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर तुम लोगों को पता होगा कि jujutsu kaisen season two में जो आने वाला इंसिडेंट है वो होने वाला है Shibuya इंसिडेंट आर्क, एंड इसी आर्क के अंदर हम लोगों को एक झलक toji fushiguro की भी दिखेगी जो कि प्रेजेंट की टाइमलाइन में ही होगी। अब मैं तुम लोगों को ज्यादा बताऊंगा नहीं क्योंकि स्पॉइलर हो जाएगा। जिस टाइम पर ये एपिसोड आएगा तुम लोग खुद ही देख लेना, एंड काफी अच्छा खासा एपिसोड ये होने वाला है। toji fushiguro एक ऐसा कैरेक्टर है जिसने अपने टाइम के दो सबसे ज्यादा बेहतरीन सॉर्सरर्स को मारा है, वो भी बिना किसी कर्स्ड एनर्जी के। सिंपल हथियारों का यूज करके अकेले आदमी ने सिर्फ एक कर्स्ड स्पिरिट के साथ अपने टाइम के दो सबसे ज्यादा पावरफुल कर्स्ड यूजर्स को मारा, जो कि यहाँ अपने सातोरू gojo और suguru geto. और अगर ये चीज देखने के बाद तुम लोगों का भी toji fushiguro फेवरेट बन चुका है, तो आज के इस वीडियो में मैं तुम लोगों को सात ऐसी चीजें बताने वाला हूँ toji के बारे में जो तुम लोगों को प्रोबेबली नहीं पता होंगी। एंड जितने लोगों को इनमें से कुछ एक भी चीज पता होगी तो मेरे को कमेंट करके जरूर बता देना और ये वीडियो शेयर जरूर कर देना प्लीज। तो नंबर सेवन पर आता है toji fushiguro की लाइफ as a sorcerer killer. Jujutsu Kaisen world में Toji Fushiguro one of the most strongest characters है, जिसके पास कोई भी कर्स्ड एनर्जी नहीं है और किसी भी कर्स्ड एनर्जी ना होने की वजह से ही ये बंदा सॉर्सरर किलर बना है। देखो अब तुम लोगों को अगर नहीं पता हो तो ये बंदा zenin clan में पैदा हुआ था और कोई कर्स्ड एनर्जी ना होने की वजह से इसके क्लैन ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया और इसी वजह से इसको अपना क्लैन छोड़ना पड़ा और अपने क्लैन से दूर जाकर रहना पड़ा। और उसी वजह से इसके मन में जो सॉर्सरर्स हैं उनके लिए काफी ज्यादा हेट भी है एक तरह से, और और उन्हीं सब लोगों से बदला लेने के लिए या फिर सीधी भाषा में कहूँ तो अपने लिए पैसा कमाने के लिए ये बंदा सॉर्सरर किलर बना था। इसके बाद नंबर सिक्स पर आता है toji zenin clan से। अब देखो toji fushiguro, तुम लोगों को ये नाम पता होगा, लेकिन अगर मैं कहूँ कि toji fushiguro उसका असली नाम नहीं है तो toji का असली नाम है toji zenin. toji जैसा कि मैंने तुम लोगों को अभी बताया वो जुजुत्सु वर्ल्ड के one of the most powerful clans में पैदा हुआ था जो कि है zenin clan. लेकिन zenin clan में पैदा होने के बावजूद toji ने अपना नाम fushiguro कैसे रखा, इसका नाम fushiguro पड़ा कैसे? तो वेल इसका रीजन भी वही पिछला वाला रीजन है, क्योंकि ये बिना किसी कर्स्ड एनर्जी के पैदा हुआ था तो इसके क्लैन ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, इसके साथ काफी ज्यादा अत्याचार किए गए जिसकी वजह से इसको अपना क्लैन छोड़ना पड़ा। अपना क्लैन छोड़ने के बाद ये एक लड़की से मिला, उससे प्यार हुआ इसको, एंड वहीं पर इसने अपनी बीवी का सरनेम ले लिया जो कि है fushiguro. तभी से इसने अपने आप को toji zenin नहीं बल्कि toji fushiguro कहना शुरू कर दिया। इसके बाद नंबर फाइव पर चीज आती है toji का उसके कर्स्ड वॉर्म के साथ रिलेशनशिप। toji fushiguro का जो कैरेक्टर है वो काफी सारी चीजों की वजह से जाना जाता है, जिनमें से काफी बड़ी चीज आती है उसके गले में लिपटा हुआ ये कर्स्ड वॉर्म। और शायद तुम लोगों ने भी कभी इस चीज के बारे में सोचा होगा कि ये कर्स्ड वॉर्म इसका रिलेशनशिप कैसा है toji के साथ। तो देखो ये जो कर्स्ड वॉर्म है वो toji के लिए उसके जितने भी हथियार हैं उन सबको स्टोर करने का काम करता है ताकि वो सारे हथियार toji के करीब रह सके और कभी भी toji उनको निकालकर उनका यूज कर सके। अब इसके गले पर जो ये कर्स्ड वॉर्म है इसके साथ toji का रिलेशनशिप काफी सालों से बना हुआ आ रहा है। toji के साथ इसका रिलेशनशिप एक मास्टर और स्टूडेंट की तरह है। toji इसको कई सारी चीजें सिखाता है और ये सीखता भी रहता है। और एक तरह से कहूँ अगर toji जीतेगा तभी ये कर्स्ड वॉर्म भी जीतेगा, और अगर toji जीतेगा तभी इस कर्स्ड वॉर्म को जीने के लिए कोई ना कोई वजह मिलेगी, कोई ना कोई सहारा मिलेगा। अब इसके बाद नंबर फोर पर जो चीज आती है वो ये है कि toji एक मास्टर वेपन स्पेशलिस्ट है। toji को तुम लोगों ने जब भी फाइट करते हुए देखा तब तुम लोगों ने ये चीज नोटिस करी होगी कि ये बंदा कितने ज्यादा अच्छे से वेपन्स को यूज कर सकता है। काफी सारे वेपन्स इसके पास है जिनका इस्तेमाल ये काफी बढ़िया तरीके से करता है, वो भी एकदम अमेजिंग लगता है देखने में। एंड इसी ने किसी तलवार टाइप की चीज को लेकर ही gojo को मारा था एंड geto को भी। अपने जेनिन क्लैन से निकलने के बाद इस बंदे ने मोस्ट पावरफुल सॉर्सरर किलर बनने के लिए काफी सारे हथियारों की ट्रेनिंग ली थी, काफी सारे हथियारों को टेस्ट किया था और उनका यूज भी किया था, जिसकी वजह से टाइम टू टाइम ये अपने आप को मास्टर बनाता रहा और काफी सारे हथियारों को यूज करने में मास्टर बनता गया। इसके पास कई सारे तरीके हथियार हैं जिनमें से कुछ पॉपुलर हैं split soul katana, inverted spear of heaven, chain of a thousand miles, playful cloud और काफी सारे। इसके बाद जो चीज नंबर थ्री पर आती है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम लोगों को नहीं पता होगी सच में। तुम लोगों ने toji के लिप्स पर ये जो स्कार है वो तो जरूरी देख रखा होगा, लेकिन क्या तुम लोगों को इसकी स्टोरी पता है? तो कई सारे लोग ये चीज सोचते होंगे कि जब toji अपने सॉर्सरर किलर की जर्नी पे निकला होगा तब किसी ना किसी से लड़ते टाइम उसको ये चोट लगी होगी, उसी वजह से इसका ये निशान बना होगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। toji जब जेनिन क्लैन में था तो इसके अपने लोग इसको काफी ज्यादा हेट करते थे एंड इसके साथ काफी ज्यादा अत्याचार भी हुए थे, जो कि मैं तुम लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। एंड इसी अत्याचारों की वजह से एक दिन इसके क्लैन के मेंबर्स ने इसको कर्स्ड स्पिरिट के काफी सारे झुंड के अंदर भेज दिया था और कहा था कि जा इनसे लड़के आ। एंड इन्हीं सबसे लड़ते टाइम toji fushiguro के लिप्स पर ये निशान बना था, उसको वहां पर चोट आई थी। इसके बाद जो चीज नंबर सेकंड पर आती है वो ये है कि toji कभी भी अपने लड़के से मिला ही नहीं। toji का जो बेटा है मेगुमी fushiguro, toji कभी भी उससे नहीं मिला। और इसका जो रीजन है वो इसके पॉइंट वन से डायरेक्ट कनेक्टेड है, लेकिन फिर भी मैं तुम लोगों को ब्रीफ में समझाता हूँ। toji जब अपनी बीवी से शादी करके उसको बच्चा कर चुका था, I mean toji का जब बच्चा होने वाला था उस टाइम पर जब ये काफी ज्यादा यंग था मेगुमी, उस टाइम पर toji अपनी फैमिली को छोड़कर चला गया था वहां से। उसने अपनी बीवी का सरनेम लिया, उसको बाड़क दिया और बस निकल लिया वहां से। उसने अपने बच्चे को नाम तो दिया कि इसका नाम मेगुमी होगा ताकि इसको आगे जाकर ब्लेसिंग्स मिल सके, क्योंकि मेगुमी का मतलब होता है ब्लेसिंग्स। और यही रीजन है कि हम लोगों ने jujutsu kaisen season two के फर्स्ट या सेकंड एपिसोड में ये बात सुनी थी कि toji को पता ही नहीं कि मेगुमी कौन है, उसको अभी काफी दिनों बाद याद आता है कि मेगुमी उसका लड़का है। एंड फाइनली जो चीज नंबर वन पर आती है वो है इसके सेकंड पॉइंट से कनेक्टेड, toji एक वुमेनाइजर है, कैसेनोवा है। अब कैसेनोवा का मतलब अगर तुम लोग को नहीं पता तो कैसेनोवा मतलब वुमेनाइजर और वुमेनाइजर का मतलब रंडीबाज। toji fushiguro बहुत बड़ा छोरीबाज आदमी है, इसको काफी सारी लड़कियां पसंद है, एक लड़की पे नहीं टिकता। हाँ वो बात अलग है कि जिससे इसने शादी करी थी उसके साथ इसको शिद्दत वाला प्यार हुआ होगा, लेकिन फिर भी बहुत बड़ा हरामखोर आदमी है ये। ये काफी ज्यादा लड़कियों के साथ रिलेशनशिप्स में आ चुका है और क्योंकि ये अपना क्लाइन छोड़ चुका था तो इसके पास पैसा कमाने का कोई रीजन नहीं था, और जो इसके रिलेशनशिप्स थे, जो लड़कियां थी, वही इसके लिए पैसों का मेन वो था, मेन जरिया, ताकि ये अपनी जिंदगी तो जी सके कम से कम ढंग से। तो बस यार यही थी वो सात बातें toji fushiguro के बारे में जो तुम लोगों को शायद नहीं पता होंगी। I hope कि तुम लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे एक लाइक दो, शेयर दो, कमेंट्स में आगो, और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और इसी के साथ साथ हम लोगों ने इताची के ऊपर भी बात करी है, जिसमें हम लोगों ने सात पॉइंट्स बताए थे कि इताची के बारे में ऐसी सात बातें जो तुम लोगों को नहीं पता होंगी। तुम लोग चाहो तो वो वीडियो चेक कर लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। इताची के साथ साथ हम लोगों ने नारुतो के काफी ज्यादा पॉपुलर कैरेक्टर्स के बारे में भी बात करी थी, जो कि काफी थोड़ी अलग सी लिस्ट है, वो तुम लोग लिस्ट जाके देखना, तुम्हारी उम्मीदों पर पानी फिर जाएगा। तो बस यार यही थी आज की वीडियो। मैं तुमसे मिलूंगा अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए तुम तुम भी वुमेनाइजर बन जाओ।